यदि जांच में पता चले कि आपको TB है तो घबराएं नहीं। TB का इलाज मुमकिन है, लेकिन केवल तभी जब आप अपनी दवा का पूरा कोर्स करें। यदि आप ठीक से इलाज नहीं करवाते तो आप खांसने, थूकने, बात करने, हंसने या छींकने पर दूसरों को यह बीमारी फैला सकते हैं। TB एक जीवाणु के कारण होता है जो आमतौर पर फेफड़ों को प्रभावित करता है। आपके फेफड़ों का बलगम दिखा सकता है कि आपको TB है या नहीं। यह बलगम है। यह गाढ़ा, पतला, यहाँ तक कि बहने वाला भी हो सकता है। यह पीले, स्लेटी या हरे रंग का दिख सकता है। अगर बलगम में खून है तो यह भूरा या लाल भी दिख सकता है। यह बलगम नहीं है, यह लार है जो आपके मुंह से निकलती है। यह स्पष्ट और पानीदार होती है। यह जानने के लिए कि क्या आपको TB है, हमें आपके फेफड़ों से बलगम चाहिए, आपके मुंह की लार नहीं। अन्य लोगों से दूर किसी स्थान पर जाना सुनिश्चित करें। सबसे अच्छा बाहर या घर के अंदर एक खुली खिड़की के पास। इससे आप TB को फैलने से रोकेंगे। यदि आपके मुंह में खाना या कुछ और है तो साफ पानी से अच्छी तरह कुल्ला कर लें। अपने फेफड़ों से बलगम निकालने के लिए सबसे पहले आप आराम से खड़े हों। फिर तीन बार गहरी सांस लें और छोड़ें। इसके बाद एक गहरी सांस लें और अपनी छाती की गहराई से बलगम को बाहर निकालने के लिए ज़ोर से खांसें। बलगम को डब्बे में डालें। सावधान रहें कि ज़रा सा भी बलगम डिब्बे के बाहर ना लगे। बलगम इतना होना चाहिए कि डिब्बे की तह तक फैल जाए। जब डिब्बे में पर्याप्त बलगम एकत्रित हो जाए तो ढक्कन को कसकर बंद कर दें। बलगम के डिब्बे को तुरंत जांच के लिए सौंप दें। ऐसा हो सकता है कि आप कई कोशिशों के बाद भी पर्याप्त बलगम नहीं निकाल पाएं। यदि ऐसा होता है तो आप घर पर ही दोबारा बलगम निकालने की कोशिश करें। सोते समय आपके फेफड़ों में बलगम जमा हो जाता है, इसलिए सुबह उठते ही कुछ भी खाए या पिए बिना बलगम निकालना आसान हो सकता है। भाप लेने से आपके फेफड़ों का बलगम ढीला हो जाता है, जिससे इसे खांस कर निकालना आसान हो जाता है।
आप कहीं भी हों, बलगम निकालने का तरीका एक ही है। आराम करें, तीन बार गहरी सांस लें और छोड़ें और अपने सीने से ज़ोर से खांसें। जब डिब्बे में पर्याप्त बलगम एकत्रित हो जाए तो ढक्कन को कसकर बंद कर दें। यदि संभव हो तो उसी दिन बलगम के नमूने को जांच केंद्र में जमा कर दें। यदि आपके कोई प्रश्न हैं या किसी सहायता की आवश्यकता है तो किसी स्वास्थ्य कार्यकर्ता से संपर्क करें। याद रखें, भले ही आपको TB ना हो, आप दूसरों को जांच और परीक्षण के लिए प्रोत्साहित कर सकते हैं। धन्यवाद।